तो हेलो गाईज अभी बज़ रहे थे सुबे के साड़े साथ और मेरे जाड़ू वगरा मैंने पहले लगाए थी जाड़ू वगरा डस्टिंग वगरा करके बैट सीट ठीक-ठा करके उसके बाद मैं धू रही थी बरतन क्योंकि बरतन होने के बाद सिर मैं लगाती हूँ साध हे था अभी सुभे के 20.30 हो रहे थे और मैं बर्तान धकला रही थी श्यायद मैं रात को बर्तन भरतां यहाला हूए था श्यायद मैंने रात को भरतां नहीं धोय थे शयाया थी श्यायद तो रात को मैंने बरतन नीद होए थे आलस आ गया था मुझे इस वज़े से तो अंधेरा भी हो चाता है फिर इदर रात को बलफ नी लगा हुआ इदर इसलिए थोड़ा सा तो मैंने सुबह बरतन धोई थे जादा नहीं थे थोड़े बहुत थे तो मैं बरतन निकाल मतलब तो अब मेरे लगबग बरतन धुल चुके हैं और यह बोटल पानी की बोटल मतलब की फ्रीज में तो नहीं रखते हैं बट यह है कि भरके रख लेती हूँ पानी बोटल के मतलब जब खाना खते वक्त पानी गिलास वगयरा मैं कि आब बोटल उठा के लिए आती हूं तो व फिर बारतन धोने के बाद जो यह बाल्ती भगैरा होती है तो फो भी मै sail thu की साथ दो और जहें से लिए ईस वजेıां और थे से तो में बाल थो रही हूं तो मेरी बोटल वगेरा भी धूल चुके हैं चार बोटल है तीन भी नहीं है सौरी तो धूल चुके हैं बरदन में धूल चुके हैं तो मैं अंदर रखने जा रही हूँ बाल्टी मैंने ये छोटी वाली धूली थी उसके अंदर फिर मैंने बोटल रख दी थी तो ये मेरा पानी वागेरा पानी भर गया था उसके बाद फिर मैं ये पानी भर गया था शायद पता नहीं तो मैं ये मतलब कि यहां पर थोड़ा कूड़ा वैसे तो चैपती वागेरा तो मैं यहां नहीं फैक्ति बटी है यह थोड़ा बहुत कूड़ा होई जाता है तो इसी वज़े से और फिर पानी भी भढ़ जाता है तो मैं इसको साफ कर रही थी बरतन दोली थे सारा मतलब धूल चुका था टोटली तो फिर पानी भढ़ना रह गया था शायद मेरा तो मैं जाड़ू लगा रही थी दर फिर मैं अपने हाथ वाके रहा धोलूंगी तो अब पानी भढ़ने के बाद फिर मैंने पोचा लगाया था ये तो अंदर वाले कमरे में लग चुका था बाहर थोड़ा सा रागिया था तब भी मैंने दिखाया था बाहर ही क्योंकि फोन बाहर ही रखा हुआ था इसके बाद फिर मैं आने चली गई थी पोच लगाने के बाद अलो गाइज नमस्ते से स्रिय का लदा प्रादे रादे जैगुरू जी वेलकम बैक टो माई चैलन्ज तो अभी बज़रे हैं सुभा के सावा नो नो बेस हो रहे हैं क्या दिखा हूं अभी देखे जाएगा बात मैं तो अभी सावा नो हो रहे हैं और मैं करने जारी हू क्यां आंप शच्टा सब्सक्राइब और मारा करें गज़रे हूं अब अब मैं पोजा कर लेती हूं थो ब्लार करता है पतानी चिह दुलुदुदुदुदुदुदँ दिखताएं वैंसे ठीक है ग्लगता है जेसे हाथ यहाथ लग जाते हो उस त्राशे वत से घुला King कभीव ही लगज़ता है और में पिल्दुदुदुन मुझे प्लक मंदिर की लाइट का प्लक लगाना ध्यान नी रहा मैं भूल गई थी प्लक लगाना चाहिता अंधेरा लग रहा है थोड़ा सा मंदिर में तो मैं आठती करती टाइम साड़े नौ हो गएते शायद फिर मैंने नाश्ता कनिय को देने के बाद मैंने भी कर लिया थ अधिया उसके बाद फिर मैं बना रहें सी खिचड़ी गोबी मटर डालके और अलुटाके तो मै ने जीरा डालते ओएल नहिकर और दोड़ा धेश जाट पट्वड़ा कर देते हूं और मैंने वो भी डाली थी लों मैं दिखाना भूली सॉरी फिर ये मैंने टमाटर डाल द यह पिर यह खड़े खड़े रहते हैं तो अच्छे नहीं लगता है इसलिए ale i.e. फिर मैंने गोबी बगारा पहले काट लिती गोबी आलू तो वही मैंने डाल दे था और मतर मैं लाई थी इसी के लिए चावलों के लिए सफल मटर जो मिलती है बाहर वही वाली मैं सफल मटर लाई थी वही डाली है मैंने इसमें थोड़ी मटर डाली है जादा नहीं फिर थोड़ी सी मैंने बचा ली थी फिर मैंने सबजी में डाली थी जो बची थी थी थोड़ी बहुत फिर इसके बाद मैंने छ तो मेरे चुप गए थे मैंने कुकर बंद कर दिया था अभी सामके साड़े पांच होने वाले हैं 25 हो रहे हैं शायद 26 अथा इस मान के चलो देख लो आपको दी तो साड़े पांच हो रहे हैं अब मैंने कर्किण क कपडर गला दियता है और मैंने सो गई तो मुझे मुझे याद नहीं है, कपड़े दोने azzरणा हो तो मैं जो पांच वचे करीब तो मैंने ज्घुवब अगेरह लगा लिए जोड़ी और जोड़े दोने, ने कंदो दोरा, और अब में कंदों जोड़े जोड़े धाया। कपड़े बहुत कंदे आपको धिखाऊंगी मैं देखना मैं दोईते कपड़े उसके बाद सारे कपड़े को बशुरी कि नीकालने के बाद फिर यह देखोयां गलंग यह काला सा निकला हाँ कैसे और वाँ पानी के पड़ों एक निकालने के फिर दूसरे पानी में निकाल रही थे क्वापा नहीं है thought पर पर एभां के शावल बियर ड़ें के वाप लोग उसी युम्यारी पड़ग करें। हुच ने दोब सब्सें तो 2012 इसे वहzahlएं जांदे विए इसफे श्रुदी में तो कपड़े सुखांआजी तो यह मैंने थोड़ा पनी खिचडी में मतलब कि मैंने जो गरम की रिती ना उसमें मैंने पाने डाल दे गरेवी वाली कर दिये खिचडी और वैसे सूखी बनाई थी तो अब इसे खा लेते हैं तो मिलते हैं थोड़ी देर मैं तब तक के लिए बाई तो हेलो गाइस रात को मैं वीडियो का एंड करना भूल गई थी तो और मैंने आपको बताया था कि खाना खारे मतलब खिचडी बनाई थी तो वहीं खाई थी और उसके बाद बस खाली शायद दस तो बजी चुके थे दस बच के दस मिनट हो रहे था आपको मैं दिखाया भी और मतलब कि अब एक घंटा शायद मुसक्त से ग्यारा साड़े ग्यारा बजे ग्यारा बजे के ग्यारा दस पांस पे मुझे शायद नीन आगे थी कि तो उसके बाद लाइट बंद बंद करके मैं सो गई थी वीडियो का एंड नहीं किया था उसके लिए I am really sorry मैं सो गई थी खाना वाना खाके हम लोग सो गयते क्योंकि कुछ काम ही नहीं था सारा काम हो चुका था तो इसलिए फिर सो गई थी और कुछ खास किया नहीं टीवी में अपने सीरियल आगे रहा देखे थे तो इसलिए मैंने कुछ ब्लोग मतलब ब्लोगिंग नहीं कि उसके बाद खाना क्योंकि लेटी गई थी फिर कुछ नहीं था खाना खाने के बाद इस वज़े से तो बस इतना ही किया था पूरा दिन का यही था किया क्या क्या नहीं तो अगर आप सभी को आज का मेरे यह ब्लोग पसंद आया तो प्लीज लाइक करें कमेंड करें शेयर करें और अगर आप